Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना तेल से बनने वाला गलगल खट्टे का खट्टा मीठा अचार की रेसिपी। इस अचार को हम बिना फ्रिज के किसी भी कांच के एयरटाइट डिब्बे में भरकर चार साल तक यूज़ कर सकते हैं। ये अचार चार साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, तो इसलिए बेफिक्र होकर इस अचार को बनाइए। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिए हैं डेढ़ किलो के करीब गलगल खट्टे। गलगल खट्टे को हिल लेमन भी कहा जाता है। इनको हमने सबसे पहले पानी से धो लेना है और फिर उनको सुखा लेना है ताकि इनमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। धोने के बाद जब पानी अच्छे से सूख जाए तब हमने इनको इस तरह से काट लेना है। इनके पीसेस हमने थोड़े बड़े-बड़े ही काटने हैं क्योंकि जब हम इनको पकाएंगे तब इनके पीसेस आधे रह जाएंगे। इस तरह से सबसे पहले हमने एक खट्टे को काटना है और इनके बीज को अलग कर देना है और थोड़ा सा नमक इनके ऊपर छिड़क देना है। इनके ऊपर नमक हमने इसलिए डालना है ताकि खट्टे के पीसेस कड़वे ना हों। और नमक डालने का दूसरा फ़ायदा ये होता है कि जो इनका छिलका होता है वो जल्दी से अच्छे से गल जाता है और साथ में नमक प्रिजर्वेटिव का काम भी करता है, इसे लंबे समय तक ख़राब नहीं होने देता। खट्टे को काटने के बाद इस तरह से हमने इनके सारे बीज छान के अलग कर देने हैं। अब इनके ऊपर हमने नमक छिड़क देना है। अब हमने स्टेरलाइज्ड कांच का जार ले लेना है। जार को हमने पहले अच्छे से क्लीन कर लेना है, फिर अच्छे से उसे सुखा लेना है, फिर उसके बाद हमने इनके ये जो पीसेस किए हैं उनको डाल देना है। इस अचार को बनाने के लिए एक एक स्टेप को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक एक स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपका अचार चार साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरह से काटने के बाद इनमें नमक ज़रूर मिलाते जाना है, चाहे आप टॉस करके नमक मिलाएं या इस तरह से ऊपर से छिड़क के मिला दें। अब इस तरह से काट कर हमने इनको कांच के जार में डालते जाना है। कुछ खट्टे मेरे ताज़े खट्टे थे और कुछ मेरे तीन चार दिन पुराने खट्टे थे। अगर आपके पास ताज़े खट्टे नहीं हैं, चार पाँच दिन पुराने खट्टे हैं, तो आप उनका अचार भी डाल सकते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अचार बनाने में। इस तरह से मैंने सारे खट्टे काट लिए हैं और कांच के जार में डाल लिए हैं और ऊपर से हमने थोड़ा सा नमक इनमें और छिड़क देना है। अब हमने जार को किसी नीट एंड क्लीन कॉटन के कपड़े से बांधकर धूप में छः दिन तक रखना है। दिन में एक दो बार जार को ज़रूर हिला दें ताकि सारे पीसेस में अच्छे से धूप लग जाए। अब छः दिन बाद ही मैं मसाला बना रही हूँ, तो मसाला बनाने के लिए मैंने दस बारह लाल मिर्चें ली हैं। इन मिर्चों को हमने हल्का सा रोस्ट कर लेना है। मिर्चों को कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले सकते हो। मिर्चें रोस्ट हो चुकी हैं। अब उसी कढ़ाई में मैंने तीन छोटे चम्मच ज़ीरा डाला है और तीन छोटे चम्मच मीठी सौंफ डाली है, डेढ़ चम्मच काली मिर्च और सात आठ लौंग और तीन छोटी इलायची। इन सबको हमने हल्का सा रोस्ट कर लेना है ताकि मसाले में कोई मॉइस्चर ना रहे, जिससे कि अचार के ख़राब होने का ज़्यादा डर रहता है। मसालों को मैंने एक मिनट तक रोस्ट कर लिया है। अब इन मसालों को हमने ठंडा होने देना है और फिर हमने इनको दरदरा सा कूट लेना है। मिर्चों को भी मैंने हल्का दरदरा सा पीस लिया है और मसालों को भी हल्का दरदरा सा कूट लिया है।
इस अचार में और भी अच्छा टेस्ट लाने के लिए हमने ले लेना है पौना चम्मच जिंजर पाउडर, यानी कि सौंठ पाउडर, और पौना चम्मच सेंधा नमक। छः दिन की धूप लगाने के बाद पीसीस का कलर कुछ डार्क सा हो गया है। इन पीसीस का छिलका कुछ सॉफ्ट सा भी हो गया है। धूप में रखने पर इन पीसीस से थोड़ा सा पानी भी निकला था। जब मैंने इनको दो तीन बार हिलाया तो पीसीस में जो पानी था वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है। इस अचार को खट्टा मीठा बनाने के लिए मैंने ली है 500 ग्राम शक्कर। आप चाहें तो इसमें 500 ग्राम गुड़ भी डाल सकते हो या चीनी भी डाल सकते हो। अब कढ़ाई में मैंने खट्टे के पीसेस को डाल दिया है, शक्कर भी मिला दी है। फिर उसके बाद हमने गैस की फ्लेम को ऑन करना है। आप इस अचार को हैंडोलियम की कढ़ाई या नॉन स्टिक की कढ़ाई या स्टील की कढ़ाई किसी में भी बना सकते हो, लेकिन आपने इस अचार को लोहे की कढ़ाई में नहीं बनाना है, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में इस अचार का टेस्ट बिल्कुल अजीब सा हो जाता है और बिल्कुल कड़वा सा हो जाता है। जब शक्कर अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हमने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और इसे 10 मिनट तक अच्छे से पकने देना है। बीच बीच में हमने इसे हिलाते भी जाना है और पकाते भी जाना है। एक ज़रूरी चीज़ मैं आपको फिर से रिमाइंड करवाना चाहती हूँ कि जब आपने इस जार को धूप में रखना है, तब आपने इसमें कपड़ा ही बांधना है, ढक्कन नहीं लगाना है, क्योंकि ढक्कन लगाने से धूप में जो मॉइस्चर बनेगा वो जार में चला जाएगा, जिससे कि अचार लंबे समय तक नहीं चल पाएगा। इसलिए जार में कपड़ा ही लगाएँ, क्योंकि कपड़ा उस मॉइस्चर को सोख लेता है। 10 मिनट पकाने के बाद इसमें हमने सेंधा नमक भी डाल दिया है, सौंठ पाउडर भी डाल दिया है और जो मसाले थे वो भी डाल दिए हैं और मिर्च भी डाल दी है। और टेस्ट के अनुसार हमने इसमें नमक भी डाल देना है। नमक हमने इसमें पहले भी डाला है तो उस हिसाब से हमने इसमें नमक डालना है। नमक थोड़ा अचार में थोड़ा ज़्यादा ही डालें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि जो नमक होता है वो लंबे समय तक अचार को ख़राब होने से बचाता है। अब हमने इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। मसाले डालने के बाद हमने इनको सिर्फ एक मिनट ही पकाना है और गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। अब अचार ऑलमोस्ट तैयार है। अब इसे हमने ठंडा होने देना है। शक्कर की जो पतली सी ग्रेवी सी रह गई है, ठंडा होने के बाद ये भी अच्छे से ठीक हो जाएगी। इस गलगल खट्टे में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। ये गलगल खट्टा तो हर तरफ से हमारे लिए हेल्दी होता है, चाहे हम इसे मुरब्बे की तरह खाएं, अचार की तरह खाएं या चटनी के रूप में खाएं। आधे घंटे मैंने इसे ठंडा होने दिया है। अचार का बहुत अच्छा कलर आ गया है और ग्रेवी भी काफ़ी हद तक गाढ़ी हो गई है। 10-12 मिनट पकाने के बाद गलगल खट्टे के पीसेस 80% तक अच्छे से पक जाते हैं। इसका एक पीस मैं आपको थोड़ा काट के दिखा रही हूँ। हमारा अचार 80% तक अच्छे से गल चुका है।
उसी जार को मैंने धोने के बाद धूप में अच्छे से सुखा लिया है। अब सूखे जार में हमने इस अचार को डाल देना है। जब आधा अचार जार में डल जाए तो दो छोटे चम्मच इसमें सफ़ेद सिरका ज़रूर डाल दें। और जब सारा अचार डाल दें तो लास्ट में भी इसमें दो छोटे चम्मच सफ़ेद सिरके के ज़रूर डाल दें। वैसे तो ये गलगल खट्टा खुद में ही एक प्रिजर्वेटिव है। इस तरह से बनाने में इस अचार में थोड़ी मेहनत ज़्यादा होती है, लेकिन ये अचार बहुत टेस्टी बनता है और बहुत लंबे समय तक बिल्कुल बेफिक्र होकर आप इस अचार को यूज़ कर सकते हो।
इस अचार को जब भी निकालें, सूखे चम्मच से निकालें।
इस जार में एयर टाइट ढक्कन लगाकर अब ना तो फ्रिज में रखने की ज़रूरत है, ना धूप में रखने की ज़रूरत है। और प्लीज़ इस रेसिपी के लिए एक लाइक और कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching, have a nice day.